नमस्कार मैं हूँ आपके साथ इंशान नेशनल डूरे 24 पे आप सभी का बाद बाद स्वागत हैं बता दिए खबर उत्तर प्रदेश के फिरोजाबाद से प्रदानमंत्री मोदी के लिए हवन पूजन कर इश्वर से कामना भी की गई कि इसी पिरकार से वद्देश की सेवा करते रहें हमेशा वा निरोग रहें और उनकी दीरगाईयों हो रिपोर्ट रिशी पंडित देश के यसससज़ी प्रदानमंत्री मानी मोदी जी का जन्र दिवस है और जन्र दिन पर सभी जो जिनका जन्र दिन होता है उनके परवार के लोग उनसे प्रेम करने वाले लोग उनसे जड़े हुए लोग उस दिन खुसी प्रदर्शित करते हैं जन्दिन को एक विश्य सभसर बनाने के लिए अनेक प्रकार के उपहार उस्साव ऐसे सब कारिकम करते हैं अब मोधी जी जोगी भारत माता के और भारत की जनता के लाड़ने है, हम सब कारिकरताओं के प्रेणा के श्रोत है, तो हम उनके जनम दिन को उस सब के रूप में कैसे मनाएं, क्या पाट्टी करें, क्या भारता खंव्हों करें, क्या बहुत बड़ा खर्चा करें? की जगह? मोधी जी के जीवन ते प्रेणा लेकर हम सब कारिकरताओं ने मानि मोधी जी के जम दिवस को सेवा सप्ताहा सेवा के सप्ताहा के रूप में चंता के चड़ों में सेवा करने के अभ्यास को और अधिक करने के दिये करने को ही माना कि मानी मोदी जी के जर्म दिन के लिए इससे अच्छा उपार कोई नहीं हो सकता और इश्वर की भी ऐसी कृपा है कि ये जो सेवा का जो सब्तानी सेवा का पखवारा जो सत्रे तारिक से सुरू होगा और दो अक्टूबर को हम इसको एक समापन के रूप में करेंगे तो हम सब जानते हैं कि राश्पेता पुझ गांदी जी का उस दिन जनती है तो एक तरीके से मानी मोदी जी के जन दिवस पर सेवा के संकल्प को प्रारंब करने वाले हम सब ऐसे भारती इंता पार्टी के कारिकरता है पुझ गांदी जी के चोड़ों में अपनी भावांजली अपनी पुन्य भावों को समर्पित करते हुए क्योंकि सेवा का साच्छात दर्शन गांदी जी के जीवन से होता है जो हम सब लोगों ने थियास में पढ़ा है अमानी मोदी जी को हम सब देख रहे हैं मैं इसको तुलना के भाव से नहीं खेरा वह राष्ट पिता है लेकिन उनके उनहीं के बतायत जैसे काम करने वाले मोदी जी के प्रती हम सब बहुत हर्षित हैं उनके सतायू दीरगायू स्वस्त सानंद और देश सिवा में समर्पि उनके जीवन के लच्चिके प्रती हम सब लोग हर्दर से शुप खामना देते हैं बहुत बहुत हैं